Hello friends, welcome back to my channel gardening world में वेलकम करती हूँ आप सभी यूट्यूब फैमिली का और सभी मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड का। तो आज मैं देखिए मेंडाविला की ब्लूमिंग दिखा रही हूँ, कितना प्यारा कलर खिला हुआ है, वाइट कलर, और इसके अंदर क्रीम सा कलर येलो जैसे आप बोल रहे हैं, देखिए कितना सुंदर है कलर और कितनी सारी कलियाँ हैं इनकी। बेल देखिए बहुत ऊपर तक चढ़ रही है, जैसे कि मैंने इसको सपोर्ट दे दिया था और बहुत ही अच्छे से फ्लावर हो रही है इसमें। बहुत ही अच्छा मतलब कि आ, कुछ दिन पहले मैं थोड़ा सा, कुछ दिन पहले नहीं, दो दिन पहले मैं सूखी चाय पत्ती जिससे हम लोग चाय पीते हैं वो मैं डाल दी थी, फ्रेश चाय पत्ती जो होता है, तो बहुत ही अच्छा देखिए कितना सुंदर से फ्लावर इसमें खिल के आया है और कलर कितना सुंदर निखर के आया है। और मौसम भी थोड़ा सा धूप हो रहा है, थोड़ा बारिश हो रहा है, थोड़ा मौसम ने परेशान करके रखा है फ्रेंड, लेकिन कोई नहीं, बारिश भी ज़रूरी है। अगर बा, बारिश में अभी हम लोग सितंबर के महीने में जो उमस वाला गर्मी होता है उसमें हम लोग अपने प्लांट में बारिश हो रही है तो अच्छी बात है हमारे प्लांट के लिए। तो आज का टॉपिक मेरा गेंदे के प्लांट पर है, उसकी मैं बताऊंगी केयर और कौन सा फर्टिलाइज़र आप उसमें डालें, कौन सा पेस्टी पेस्टिसाइड डालें, आज उसी पे बात करेंगे फ्रेंड। तो चलिए मैं दिखाती हूँ गेंदे का प्लांट। इसमें देखिए सबसे पहले देखिए एक गेंदे का प्लांट मेरा कटिंग से लगा हुआ है, जो कि मैं पिंचिंग करती हूँ ना, देखिए छोटा सा पिंचिंग किया हुआ प्लांट आपको दिख रहा होगा, जैसे पिंचिंग करती हूँ तो वो देखिए कितना सुंदर से ये घना हो गया है। और इधर मेरा हर श्रृंगार का देखिए ब्लूमिंग कितना सुंदर, ये पौधा मेरा पिछले बार ख़राब हो गया था, लेकिन जब मैंने इसकी अच्छे से हार्ड प्रूनिंग करी और फिर से इसको रिपोर्ट कर दिया बड़े से पॉट में, तो अब जा कर के देखिए कितना सुंदर लग रहा है। रोज़ इसमें फूल मैं लेती हूँ, रोज़, और रोज़ भगवान जी को अर्पण करती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए ये मेरा गेंदे का प्लांट है। सबसे अच्छी बात है कि गेंदे का प्लांट मैं दो लेकर के आई थी और पाँच रुपये करके मुझे छोटा सा बेबी प्लांट मिला था, छोटा सा बेबी प्लांट मिला था, तो मैं लेके आई और उसी दो प्लांट से मैंने कितने सारे प्लांट तैयार कर लिए हैं। उनकी पिंचिंग करती गई, वो प्लांट भूसी होता चला गया और उससे कई सारे प्लांट मेरे तैयार हो गए। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। पहले देखिए कितने पॉट हैं मेरे पास गमले के हैं, ये इसका गेंदे का देखिए एक छोटा सा उधर लगा हुआ है बहुत सारा। और ये देखिए मैं ग्रो बैग में भी कटिंग से लगा हुआ प्लांट को ग्रो बैग में भी लगा कर रखी हूँ, क्योंकि पॉट अभी शॉर्ट हो गया है। और ये देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग इसमें हो रही है, ऑरेंज कलर का, अभी खिलना ही स्टार्ट हुआ है। तो आज गेंदे के बारे में बात करना है। गेंदे का प्लांट बहुत ही हार्डी प्लांट है, इसमें ज़्यादा केयर का ज़रूरत है नहीं, लेकिन थोड़ा सा इसमें जो पेस्टिसाइड लग जाता है, थोड़ा सा जो पत्ते में देखिए इस तरीके से थोड़े जो कोई कीड़े आकर के इस तरह के हो जाते हैं, मतलब क्या बोलते हैं इसको, देखिए इस तरह के जो फंगस पकड़ लेते हैं फ्रेंड। तो देखिए इस तरीके से ये पत्ते पर लाल हो जाना, भूरा कलर का हो जाना, इस तरीके से कोई एक मक्खियाँ आती है जो इस पे गंदगी फैला के जाती है और ये फंगस पकड़ लेते हैं। तो जो भी इस तरह के पत्ते हैं वो सब सब हमें प्रून कर देना चाहिए, हटा देना चाहिए। और सबसे पहले मैं इसकी मिट्टी के बारे में बताती हूँ। मिट्टी इसकी वेल्डन बनाए, जैसे कि मैं देखिए राइस हस्क प्लांट में लगाती हूँ, एक भाग मेरा बराबर मात्रा में मिट्टी मेरा तैयार रहता है। हमेशा आप लोग मेरी मिट्टी को देखते ही हैं आप लोग। तो मिट्टी आप उस तरह से डालें बहुत ही अच्छे तरीके से। अगर नहीं आप उतना दे सकते हैं तो सिंपल एक पार्ट गार्डन सॉइल ले लें, उसमें ट्वेंटी परसेंट के करीब वर्मी कंपोस्ट डाल करके आप मिला करके उस तरीके के मिट्टी में भी आप इसको लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये चलेगा प्लांट। और इसमें जैसे कि वर्मी कंपोस्ट वगैरह ज़्यादा खाद मत दीजिए फ्रेंड, मतलब खाद हम लोग दे सकते हैं, लेकिन तुरंत तुरंत नहीं दीजिए, थोड़ा गैपिंग रहने दीजिए, ताकि अगर ज़्यादा इसकी तेज़ी से ग्रोथ कर देंगे तो फिर फ्लावर में थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हाँ, जब कोई प्लांट आपका अगर ग्रोथ नहीं हो रहा है तब आप उस पर, आपको उस पर काम करने का ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि टाइम से उसमें फर्टिलाइज़र दीजिए। और हमारे गेंदे के प्लांट में फंगस बहुत जल्दी पकड़ता है, सबसे जल्दी फंगस पकड़ता है, क्योंकि इसको सावरिंग नहीं पसंद है। अगर इसके पत्ते पर पानी आती है ना तो ये तुरंत देखिए फंगस पकड़ लेता है इस तरह का। हमारे यहाँ बारिश में ये प्लांट पूरा फ्रेश था, हमारे यहाँ बारिश हो रही थी तो देखिए कैसे पत्ते पर वाइट वाइट इस तरह का हो गया है। और ये वाले में देखिए कितना सारा हो गया। तो इस तरीके से मैं जो है इसको पत्ते को हटा दूँगी। देखिए इस तरीके से आप सारे पत्ते को आप इस तरह हटा दें। और इसमें हमेशा पेस्टिसाइड का छिड़काव करना पड़ेगा आपको। मैं साफ फंजीसाइड का भी छिड़काव हर हफ्ते करती हूँ प्लांट में, क्योंकि अभी इतना लगातार बारिश हो रहा है। देखिए इस तरीके के पत्ते आप जितने भी ख़राब पत्ते हैं हटा दें, क्योंकि ये फंगस लगा हुआ पत्ता है तो ये प्लांट को ख़राब कर देता है और फंगस लगने से प्लांट जल्दी ख़राब हो जाता है, पूरे जड़ तक ख़राब हो जाता है। और गेंदे में है क्या, जब तक आपका प्लांट पूरा घना नहीं हो जाए तो इस तरह तरीके की जो कलियाँ हैं इसे हटा दें। अभी इसमें कलियाँ लेने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये थोड़ा भूसी हो जाएगा, बहुत सारे ब्रांच निकलेंगे तो उससे आप फ्लावर बहुत अच्छे आएंगे। और अभी इसमें फ्लावरिंग आना शुरू हो जाएगा तो फिर ये घना नहीं होगा गेंदे में। तो आपको मैं दिखाने के लिए कलियाँ रखी थी कि दिखा करके ही पिंच करूँगी। तो इस तरीके से आप ऐसे कलियों को ऐसे थोड़ा सा पिंच कर दें। देखिए यहाँ भी एक कलियाँ बनी हुई है, आपको दिख रहा होगा, देखिए यहाँ भी। तो मैं इसको पिंच कर दूँगी। और गेंदे के प्लांट को ऐसे जैसे कि मैं दिखाती हूँ आपको कैसे मैं पिंच करती हूँ, थोड़ा सा नीचे देखिए ये ये वाला जो स्टेम है ना, यहाँ से मैं ऐसे करके ऐसे पिंच करी फ्रेंड, देखिए ये। और ये आपको देखिए इसमें कितने सारे ये तो पत्ते हैं, लेकिन इसी को मैं इस तरीके से उंगली से देखिए थोड़े से गड्ढा करूँगी और इसको मैं इस तरीके से बिना कोई भी आ, इसमें जो एलोवेरा हम लोग लगाते हैं, देखिए एलोवेरा लगा करके लगाते हैं, इस तरीके से लगा दिए तो ये कटिंग है ना अपने आप बहुत ही अच्छे से लग जाएगा। इतना अच्छा ये प्लांट होता है। और देखिए सब में देखिए कितना रूट्स आपको दिख रहा होगा, कितना रूट्स ऊपर तक आ गया। और इसकी रूट्स भी देखिए कितना ऊपर तक आ गया है। इसमें रूट्स बहुत जल्दी डेवलप होते हैं फ्रेंड। तो थोड़ा सा पिंचिंग आप इस तरीके से कर सकते हैं सारे प्लांट की। पिंचिंग कर करके थोड़ा सा प्लांट को बूसी बना लीजिए। अब बूसी बनाने के बाद फिर आप इसमें फिर कलियाँ जब बनेगी, क्योंकि अब मैं बहुत जल्दी प्लांट ले आई थी और ये मेरा इनका गेंदा है और एक जाफरीन गेंदा है मेरे पास। तो जाफरीन गेंदा देखिए ये इसकी पत्तियाँ देखिए पतली है और इनका गेंदा की पत्तियाँ देखिए कैसे थोड़ी चौड़ी है और थोड़ा सा घना दिखता है ये प्लांट और अच्छा भी है। बहुत सुंदर फ्लावर इसमें बिग साइज़ के होते हैं। तो बिग साइज़ फ्लावर लेने के लिए हम लोगों को इतना काम करना पड़ेगा। और इसमें आ, मैं पेस्टिसाइड का अटैक जो लग पेस्टिसाइड जो भी लग जाते हैं तो मैं पेस्टिसाइड ये वाला ही स्प्रे करती हूँ। देखिए ये है मेरा थीटा। ये गेंदे के प्लांट पर इतना अच्छा रिज़ल्ट देता है। आ, इसमें ये वाले जो पॉली बैग में जो लगे हुए हैं फ्रेंड मैं बताना चाहती हूँ। देखिए ये वाले प्लांट में इस जिसमें कि एक फ्लावर खिला हुआ है बहुत सारे इसी तरह के पत्ते में फंगस लग गया था तो मैं थीटा का यूज़ करी तो देखिए सारे वो पत्ते ख़त्म हो गए। कहीं आपको दिखने को नहीं मिल रहा होगा। देखिए ये पॉली बैग में मैं ऊपर करके दिखाती हूँ आपको। देखिए ये मेरा पॉली बैग है और देखिए मैं दिखाती हूँ कहीं पर भी नहीं है। ये जो भी नीचे के पत्ते जो भी है मैं इस तरह से थोड़े से ऐसे पिंच कर देती हूँ। यहाँ से नए नए सूट्स निकलते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से और सारे पत्ते हट जाते हैं उस तरीके से। देखिए हट गए और सारी कलियाँ मैं हटा दूँगी फ्रेंड, कलियाँ एक भी नहीं रखूँगी क्योंकि अभी मुझे इसमें फ्लावर नहीं चाहिए। और इसको मैं देखिए यहाँ से पिंच कर दूँगी, देखिए इस तरीके से। और इतने सा प्यारे फूल इसमें खिले हैं, हटाने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन देखिए अभी ये फूल ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। देखिए ये ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, इसीलिए अभी हम लोगों को प्लांट पे वर्क करना है। प्लांट घना हो जाने के बाद ये बिग साइज़ के फ्लावर भी देंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से प्लांट हमारे गार्डन में फ्लावर भी सुंदर लगेंगे, प्लांट भी हेल्दी रहेंगे। तो इसी तरीके से आप इसको करें। वर्मी कंपोस्ट वगैरह बीस पच्चीस दिन में आप इसको दे दिया करें। ज़्यादा नहीं थे, वर्मी कंपोस्ट में सभी तरह का न्यूट्रिशन होता है, तो आप ज़्यादा नहीं दें, एक मुट्ठी के करीब दे दें, थोड़ा नीम खल्ली मिला करके, तो मिट्टी में भी फंगस नहीं पकड़ेगा। साफ फंजीसाइड का स्प्रे करते रहें। और थीटा मैं यूज़ करती हूँ गेंदे के, स्पेशल गेंदे के प्लांट के लिए मैंने थीटा ऑनलाइन परचेज किया है और स्पेशल उन्हीं के लिए मैं रखी हूँ, क्योंकि इतना मेरे गार्डन में पिछले साल मैं गेंदे के प्लांट को लेकर के इतना परेशान रहती थी, बहुत ज़्यादा फंगस और बहुत सारा प्लांट भी लेकर के आई थी मैं और तुरंत ख़राब हो जाते थे। जब मैंने थीटा का यूज़ किया तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला मुझे, बहुत ही सुंदर। और और भी मैं दिखाती हूँ आपको, और भी मेरे प्लांट हैं गेंदे के। और देखिए कितने सारे मैं जितने भी देखिए मैं कटिंग से लगाई हूँ, आपको दिख रहा होगा। यहाँ देखिए एक इधर मेरा कटिंग लगा हुआ है, एक देखिए इधर कटिंग लगा हुआ है। अभी तो मैं आपके सामने ये लगाई और देखिए इसमें भी लगा, जो जिसमें जो जो कलर है, एक येलो है एक ऑरेंज है, तो जिसमें जो जो कलर है मैं उसी में वो कटिंग लगा दे रही हूँ ताकि मुझे पता चले कि कौन सा कटिंग कौन सा कलर है, ये हमको पता चल जाएगा। अभी मैं इसको पॉली बैग में रखी हूँ, उसको इसके लिए पॉट भी मुझे लाना है। देखिए कितनी सारी कलियाँ बन रही है, लेकिन फ्रेंड मुझे कलियाँ अभी नहीं चाहिए, तो मैं सारे कलियाँ को हटा देने वाली हूँ।
इस तरीके से। और बस पिंच करते रहें ऊपर वाले टिप को। आप गेंदे के ऊपर वाले टिप जो होते हैं ना, देखिए ये ऊपर वाले टिप जो होते हैं, ये वाले ऊपर वाले टिप को आप पिंच करते रहें। आ, ये प्लांट अपने आप बूसी बनेगा और इसी तरीके से केयर करें। बस गेंदे के पत्ते पर पानी नहीं डालें। अगर इसके ऊपर सावरिंग करते हैं ना तो सावरिंग से क्या होता है, बहुत जल्दी फंगस पकड़ लेता है। इसकी मिट्टी में पानी डालें और मिट्टी को मॉइस्चर बना के रखें। ज़्यादा अगर मिट्टी सूख जाती है तो पत्ते अपने आप झुक जाते हैं नीचे। इसमें ये हमेशा देखने को मिलता है। तो पत्ते अपने आप को बताने लगते हैं कि मुझे पानी का ज़रूरत है। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इनकी केयर करें और भी मैं आपको बताते रहूँगी। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो भी न्यू व्यूवर्स हैं वो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे और अच्छी अच्छी वीडियो के साथ मैं आती रहूँगी फ्रेंड। बहुत सारे अच्छे अच्छे फ्लावर और विंटर फ्लावर तो बहुत सुंदर सुंदर होने वाला है। तो इसी तरीके से मैं केयर करती हूँ और आप लोग भी करें। Happy gardening. Thank you friends. Okay bye.